जी नमस्कार, स्वागत है आपका Technical Vikki यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियोस में मैं आपको बेसिकली ये बताने वाला हूँ कि अगर आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में, कंप्यूटर के सिस्टम में विदाउट एंटीवायरस कंप्यूटर सिस्टम को चलाते हो तो कैसे इनको फास्ट करोगे, या फिर मैं बताऊं तो कैसे इनको क्लीन अप रख पाओगे, क्लीन रख पाओगे, ताकि बेहतर से बेहतर तरीके से आपका सिस्टम रन करे और रन करने में कोई भी इशू ना आए, कभी लैग ना करें। इस तरीके की इशू बहुत सारी आती है। तो आज के इस वीडियोस में बेसिकली मैं यही बताने वाला हूं कि विदाउट एंटीवायरस, कोई भी एंटीवायरस ना रहे सिस्टम में, आप जितनी मर्जी उतनी चलाओ, दो साल, चार साल, पाँच साल, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो सबसे पहले कंप्यूटर स्क्रीन आपके सामने है, मैं इनमें आपको दिखा देता हूं चेक करके कि यहाँ पर कोई भी एंटीवायरस मैं यूज़ नहीं करता हूं और लगभग पाँच साल से, अप्रॉक्स फाइव ईयर से मैं इसमें, जब से मैंने सिस्टम अभी तक रन कर रहा हूँ, सिर्फ दो बार मैंने एंटीवायरस डाला था, उनके बाद आज तक मैंने एंटीवायरस कभी अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल नहीं करा है। और किस तरीके से ये प्रॉपर तरीके से काम कर पाता है और अच्छे तरीके से रन कर पाता है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, एक यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार में आता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोई सा भी जो है एंटीवायरस आपको नहीं शो करेगा। ये विंडोज़ सिक्योरिटी है जो कि विंडोज़ टेन में डिफ़ॉल्ट आजकल आने लगे हैं, अपडेट जो हुए हैं, तो पहले ये भी नहीं आते थे विंडोज़ एट में, विंडोज़ सेवन में, आजकल तो आने लगे हैं, सारे में आते हैं। करें तो सबसे पहले मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ यहाँ पे कोई सी भाई एंटीवायरस है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने गया और यहाँ से ऊपर से नीचे आप देख सकते हो, ये पूरा का पूरा जो है यहाँ पे देख सकते हो, ऊपर से लेके नीचे तक। आप इसको नॉर्मली थोड़ा थोड़ा करके स्क्रॉल में कर देता हूँ, देख सकते हो कोई सा भी एंटीवायरस यहाँ पे नहीं है। आप चाहो तो इसे थोड़ा सा धीरे करके देख लेना, ठीक है। तो आखिर ये काम कैसे करता है अच्छे तरीके से और आपके सामने देख सकते हो पूरा प्रॉपर तरीके से ये बताऊंगा। तो फर्स्ट अगर बराबर सी ड्राइव को क्लीन कर सकते हो। सी ड्राइव को क्लीन करने का बहुत ही नॉर्मल सा प्रोसेस है। यहाँ से क्लिक करना है, अपने माई कंप्यूटर को ओपन करना है या फिर दिस पीसी को, और इस सी ड्राइव पे राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जाना है और यहाँ पे डिस्क क्लीन अप आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके यहाँ से क्लीन कर लेना है। मैं एक बार क्लिक करके दिखाता हूँ और इसके बाद बताऊंगा कि विदाउट ये किए भी आप किस तरीके से क्लीन कर सकते हो सी ड्राइव को, ठीक है। तो ये रहा। अब सबसे पहले क्या करना है, इसमें सारे को एक एक करके टिक कर देना है और टिक करने के बाद आपको नॉर्मली जैसे मैंने ये थोड़ा सा टिक किया, इसके बाद यहाँ पे क्लीन अप सिस्टम है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये कुछ प्रोसेस लेगा और देख सकते हो क्लीन होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्लीन होना स्टार्ट हो जाएगा।
तो स्टार्ट हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है और ये क्लीन हो चुका है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ये मैंने ओके पे क्लिक कर दिया और यहाँ आएगा डिलीट फाइल, मतलब सी ड्राइव में जितने भी आप काम कर रहे होते हैं जिस टाइम पे रियल टाइम में, उसका एक रिसेंट फाइल बनता है, रिसेंट फोल्डर बनता है, कैच फाइल बनता है और भी बहुत सारी चीज़ें बनती है बैकग्राउंड में, तो वो सारा ये डिलीट कर देगा, जिनसे आपका सी ड्राइव जो है वो पूरा क्लीन रहेगा। और आपको पता होगा कि सी ड्राइव में ही विंडोज़ जो भी इंस्टॉल होते हैं वो रहते हैं, तो सी ड्राइव क्लीन हो जाएगा, कंप्यूटर सिस्टम अच्छे तरीके से काम करेगा। और इसके बाद भी टेम्प्रोरी फाइल सारे बनते हैं। अगर आप चाहते हो कि विदाउट सी ड्राइव क्लीन किए भी बन जाए अपना काम, तो उसके लिए एक नॉर्मल सा प्रोसेस है। एक सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है जिसका नाम है क्लीन अप, ठीक है। गूगल क्रोम में आपको जाना है, नॉर्मली सर्च कर लेना है clean up. Clean up search करने के बाद ये देख सकते हो विंडोज़ क्लीन अप, कुछ इस तरीके का लोगो आप देख सकते हो यहाँ पे, ये वाला लोगो है। तो इस लोगो आप देख लेना, जहाँ भी आपको सॉफ्टवेयर मिल जाएगा गूगल क्रोम में। ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, तो आप इसे ईजिली डाउनलोड कर पाओगे। गूगल क्रोम में आप लिख सकते हो विंडोज़ क्लीन अप सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशन, तो आपको ये नॉर्मली मिल जाएगा। इसे डाउनलोड करने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेना अपने कंप्यूटर सिस्टम में। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ क्लीन अप पे जब क्लिक करोगे तो ये देख सकते हो अभी ये साउंड कर रहा है। साउंड करने के बाद ये क्या होगा, बेसिकली पूरा का पूरा ये सी ड्राइव जो होगा उनको क्लीन कर देगा। उसमें टेम्प्रोरी फाइल बना हो, रिसेंट फाइल बना हो या फिर अदर कोई भी फाइल इनके अंदर बनी हो, सारे को ये डिलीट कर देगा, कैश कर देगा। और उसके बाद यहाँ नीचे में देख सकते हो now restart Windows to complete clean up. इसके बाद आपको करना क्या है, एक बार अपने कंप्यूटर सिस्टम को री स्टार्ट कर देना है, ठीक है। जब आप री स्टार्ट करोगे तो ये पूरा का पूरा आपका सी ड्राइव बेसिकली क्लीन हो जाएगा। तो अपन को, आप सभी को पता होगा जो भी कंप्यूटर सिस्टम चलाते हैं तो जो भी प्रॉब्लम्स आता है वो सी ड्राइव के ही अंदर आता है। मतलब सी ड्राइव के अंदर ही कैश फाइल, प्रोग्राम फाइल और भी जितनी रिसेंट फाइल, टेम्प्रोरी फाइल, ये सारी फाइल्स बनती है। तो ये अगर डिलीट हो जाए तो सिस्टम बेसिकली अच्छे तरीके से काम करेगा, चाहे आपके कंप्यूटर सिस्टम में एंटीवायरस रहे चाहे ना रहे, उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन एक खास चीज़ें हैं जिनकी वजह से आपको एंटीवायरस रखना चाहिए। अगर आप ऑनलाइन इसमें नेट कनेक्ट करके रखते हो या फिर ऑनलाइन तरीके से कोई भी काम करते हो तो उनके प्रोटेक्शन के लिए एंटीवायरस दिया जाता है जिनको आपको रखना ज़रूरी होता है। बेसिकली मैं इनमें ज़्यादातर नेट नहीं यूज़ करता हूँ, जिसकी वजह से मैं इनमें अपना जो है एंटीवायरस नहीं डालता हूँ। अगर आप प्रोटेक्शन चाहते हैं, सिस्टम को प्रोटेक्ट, प्राइवेसी चाहते हैं कंप्यूटर सिस्टम में, तो आप बेशक अपने जो है एंटीवायरस रख सकते हैं। वैसे डिफ़ॉल्ट आ गए हैं आजकल सारे विंडोज़ में, तो वैसे इनसे भी आपका काम हो जाएगा। अगर आपको हाई सिक्योरिटी चाहिए तो बहुत सारे अलग-अलग कंपनी के एंटीवायरस मिलते हैं मार्केट में अमेजन पे, तो वहाँ से जाके आप परचेज करके यूज कर सकते हो। एंटीवायरस का काम है सिर्फ प्रोटेक्ट करना, सिस्टम फास्ट करना नहीं होता है, ये आपको पता होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए, अपने दोस्तों में जरूर शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करते समय सेलेक्ट कर लीजिए ऑल नोटिफिकेशन। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ।